दोस्तों, आप देख रहे हैं डी कोड Indian. तो यहाँ पे फाइनली कैबिनेट के द्वारा DA Hike को अप्रूवल मिल गया है। इतने दिनों से जो Dearness Allowance की बढ़ोतरी पे रोक लगा हुआ था, आपको पता होगा कि साल में दो बार DA को बढ़ाया जाता है सरकार के द्वारा, लेकिन कोरोना वायरस के कारण जो है इतने दिनों से तकरीबन तीन बार जो बढ़ना चाहिए था Dearness Allowance, उस पर रोक लगा हुआ था कोरोना वायरस के कारण। अब यहाँ पे कैबिनेट के द्वारा जो है इसको अप्रूवल मिल गया है। तो बहुत सारे जो केंद्रीय कर्मचारी हैं और जो केंद्रीय पेंशनधारी हैं उनको बड़ा लाभ मिलने वाला है। देखिए, सरकार ने यहाँ पे अभी सत्रह प्रतिशत है DA, उसको बढ़ा करके यहाँ पे अट्ठाईस प्रतिशत कर दिया है और ये पूरे देश में एक जुलाई से एप्लीकेबल होगी सभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और pensioners के लिए। यहाँ पे Dearness Allowance क्या होता है, इसको हिंदी में जो है महंगाई भत्ता कहते हैं और DA के नाम से इसको जाना जाता है। केंद्र सरकार के द्वारा अपने कर्मचारियों को दिया जाने वाला पेमेंट का एक ऐसा भाग होता है जो कि उनको महंगाई के बोझ से बचाने के लिए दिया जाता है और डियरनेस रिलीफ भी DA के ही तरह होता है, बस इसमें अंतर ये होता है कि ये उन कर्मचारियों को दिया जाता है जिन्होंने केंद्र सरकार के अंतर्गत अपनी नौकरी की है और उसके बाद वो रिटायर हो चुके हैं और अब उन्हें पेंशन मिलता है। तो DA और DR दोनों के हाइक को यहाँ पे कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल मिल गया है। इससे कहा जा रहा है कि सरकार को जो है हर साल तकरीबन चौंतीस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे एक्स्ट्रा और तकरीबन अड़तालीस लाख चौंतीस हज़ार जो केंद्रीय कर्मचारी है उनको इससे बेनिफिट मिलेगा और पैंसठ लाख छब्बीस हज़ार pensioners को भी इससे बेनिफिट मिलने वाला है। ये बात बताना ज़रूरी है कि पिछले साल जो है सरकार के द्वारा DA और DR के हाइक को फ्रीज कर दिया गया था कोरोना वायरस के कारण और कहा गया था कि social welfare schemes पे जो है हम इन पैसों का खर्च करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, तीन इंस्टॉलमेंट का जो DA होता है उसको सरकार ने यहाँ पे फ्रीज कर दिया था। सबसे पहला था एक जनवरी 2020 से लेकर के 30 जून 2020, पहला जो इंस्टॉलमेंट था जिसमें सरकार ने चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की घोषणा की थी DA में, लेकिन क्योंकि ये फ्रीज था तो ये लागू नहीं हुआ था। उसके बाद तीन प्रतिशत का एक जुलाई 2020 से लेकर के इकतीस दिसंबर 2020 तक दूसरा इंस्टॉलमेंट था ये, दूसरी बार DA में बढ़ोतरी होनी थी तीन प्रतिशत की, लेकिन नहीं हुई थी। और उसके बाद फिर तीसरी बार चार प्रतिशत की एक जनवरी 2021 से लेकर के तीस जून 2021, ये तीसरा इंस्टॉलमेंट था। तो इन तीनों को अगर मिला करके हम देखें, तीन बार जो है Dearness Allowance का जो परसेंट था वो बढ़ना था चार प्रतिशत, तीन प्रतिशत और चार प्रतिशत, लेकिन कोरोना वायरस के कारण ये फ्रीज था। तो टोटल कितना होता है, ग्यारह प्रतिशत होता है। अभी सरकार ने क्या किया है, पूरा इसको बढ़ा दिया है। सेवनटीन परसेंट था, इसमें अगर आप ग्यारह जोड़ देंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा। ट्वेंटी एट परसेंट जो है Dearness Allowance सरकार ने कर दिया है। हालांकि ये जो है अप्लाई सिर्फ एक जुलाई से होगा, इसका मतलब ये कि इससे पहले जो था, जो कि एरियर था, वो नहीं मिलेगा कहा गया है, वो सेवनटीन परसेंट ही रहेगा, ऐसा फिलहाल अभी सरकार के द्वारा कहा गया है। आगे सरकार का क्या फैसला होगा, हो सकता है कि सरकार इसको दे दे, लेकिन अभी सरकार के द्वारा ये कहा गया है कि एक जनवरी 2020 से लेकर के जो 30 जून 2021 तक का जो Dearness Allowance था वो सेवनटीन परसेंट ही था, उसको हम लोग बढ़े हुए रेट के हिसाब से नहीं देंगे।